दूस्तों इस वीडियो में हम डिसकस करने वाले हैं BHEL याने के बेल की स्टॉक के बारे में स्टॉक की करण प्राइस की बात करेंगे तो 74.95 की करण प्राइस चल रही है और फ्रैड़ी दिन लगबग 0.86% जो हमें स्टॉक में गिरावट भी देखने को मिल चुकी है यह जो आप चार्ट देख रहे हैं हमने इसको वन डे टाइम फ्रेम में सेट कर लिया है जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हो almost 5th December को इसने high लगाया था 92 रुपीस के असपास फिर यहाँ से जो हमें इसमें continuously गिरावट देखने को मिल चुकी थी फिर यहाँ पे इसने fresh support लेके उपर की और हमें bounce देखने को मिला फिर गिरावट देखने को मिली जहाँ पे पहले इसने support लिया था exactly इसी लेवल पर आने के बाद support लेके फिर से हमें multiple time उपर की और bounce करतावा stock दिखाई दे रहा है अगर से आप इसमें fresh entry का plan करना चाहते हैं तो इसके नीचे का छोटा सा stop loss रखे आप जो इसमें fresh entry का plan कर सकते हैं इसके जलते जल्दी stock में आगेर हमें further उपर की और 30 continue होते वे दिखाई दे सकती है important zone की बात करेंगे तो 72 से लेके 76 तक का ये वाला जो zone रहेगा बहुत ज़्यादा important support रहेगा इगर इसको break कर देता है तो नीचे के side में further गिरा out भी continue होते वे दिखाई दे सकती है तो चलिए जोस्तों हम चेक कर लेते हैं इसका last 4 year का financial trend और analyst हमें क्या सला देते हैं buying की 2019 से 2022 तक का last 4 year का data हमारे सामने show कर रहा है अगर हम compare करते हैं 22 को 21 के साथ में तो यहां पे देखिए revenue और profit में काफी अच्छा growth होते हुए हमें दिखाई दे रहा है जो की positive point है और सबसे main important चीज होती है no red flag दिखाई दे रहा है जब भी आप कोई भी stock में long term short term या फिर swing trade के लिए fresh entry का plan कर रहे हैं तो यहां पे एक बार ticker dev website पे आके जो है इसको red flag है या नहीं एक बार देखके ही उसमें fresh entry का plan बनाएं तो चली दूस्तों हम चेक कर लेते हैं इसका forecast analyst हमें क्या सला देते हैं buying की तो अभी तक आपने angel 1 में demand account open नहीं किया है इसमें fresh entry का plan करें तो चली दूस्तों हम चलते हैं angel 1 app में दूस्तों हम आ चुके हैं angel 1 app में simply यहां से watchlist में आना है watchlist में आने के बाद search box में हमें stock का नाम search करना है जैसे हमें BHEL का देखना है तो यहां पर search करने के बाद उस पर tap करके हमें watchlist में add कर लेना है अगे इस पर हम tap करेंगे कुछ इस तरह से interface हो करेगा यहां पर आप इसकी current price देख सकते हो option chain देख सकते हो charts देख सकते हो stock की details भी आप यहीं पर देख सकते हो हमने justly chart पे analysis किया है तो भी आप buy पे touch करेंगे buy पे touch करने के बाद कुछ इस तरह से interface शो करेगा अगर आप stock को buy करके hold करना चाते है तो आप delivery में करेंगे अगर आप stock को same day by same day sell करना चाते है तो आप intraday में करेंगे simply हमें यहाँ पे नीचे के side में quantity इंटर करनी है मानली जा हमें 250 quantity buy करना है तो यहाँ पे 250 quantity इंटर करेंगे successfully execute हो जाएगा तो दोस्तो आज की स्टूडियो में सिर्फ इतना ही था वीडियो अच्छे लगाए तो वीडियो को like करिए और यह जो वीडियो बनाएगे सिर्फ जर्फ educational purpose के लिए बनाएगे है जब भी आप कोई भी stock मेंटरी बनाए तो अपने financial advisor से consult करके ही उस मेंटरी बनाएगे मिलते हैं नेक्स टूडियो में इसी यूट्यूब चैनल के साथ तब तक के लिए टेक क्यार